जिलाई के हथखोज बस्ती में बेती रात भीड ने एक आदतन बदमाश को पीट पीट कर माट डाला मावलिंची की इस घटना के बाद पुरी बस्ती में सन्नाटा चाया हुआ है पुलिस ने बताया कि मृतक आशिक विश्वकर्मा तीन दिन पहले ही जेल से चूटा था और दो दिन पहले बस्ती की योको से उसका जगड़ा हुआ था बेती रात योको ने समझोता करने बदमाश को बुलाया था समझोते के दौरान ने मृतक का योको से फिर से विवाद यहां पर हुआ मारपीट हो गई बीज बचाव में बस्ती की ये लोग पहुँचे और बदमाश की लाटी रंड़े से पिटाय कर दी जिससे उसकी मौत हो गए बारदात की सुचना पर पलिस ततकाल घटना इस्तल पहुँची मृतक को अस्पताल पहुँचा है वहीं देर रात पलिस और क्राइम रांश की टीम ने बारदात के शामिल 14 महिलाओं समित 26 लोगों को हिरासत में लिया था जिन में से तीन दबबती समित 9 लोगों को पलिस आरोपी बनाया है बाकी संदेईयों को पुस्ताच के बाद छोड़ दिया गया मामले में वस्तिवालों का कहना कि बदमाश आशिक विश्यकर्मा लोगों को काफी परिशान करता था साथी आया दिन महले की बहन बेटियों से शिरखानी भी करता था सब लड़की लोगों सब इसको जाने देते नहीं थे चेह चाह कई इसलिए सब मार पिट किये साल दो साल होगे बहुत तंकरतरी से दम परसान होगे हनपूरा ना लाइका मन के रेंग ना इस पूल जाना ना हमर मन के लिखना ना आधधर राधा पल में लिख लत रहें दो दिन बाद चुका है और वहीं गया थे अधको उसमें पता करने के लिए कि वह अंतर पांडे का लड़का करेथ हुआ था ना उसी को पता करने गुंड़ा पतमाज था उसके साथ कुछ उपो की बहस बाजी हो गई और उस बहस बाजी को लेकर के आपस में विवाद बढ़ा और उसके बाद उसको मारपिट किया उसके साथ पहला वस्ता में हस्पिटलाइस किया गया था बाद में उसकी मौत हो गई